Hello everyone and welcome back to my channel तो कैसे हैं आप सब? I hope आप बहुत ही अच्छे होंगे and good health में होंगे मैं भी बहुत अच्छी हूँ अगर आप मेरे चानल पर नए हैं तो Hello, I am Jaya Sharma and मैं वीडियो बनाती हूँ make-up से related, haul, travel, reviews आज मैं आपके साथ share करने वाली हूँ review एक hair removing spray का जो कि मुझे बहुत ही जादा interesting लगा इसलिए मैंने उसे try करने के लिए purchase किया इसका full demo भी मैं आपके साथ share करूँगी अगर वीडियो आपको पसंद आता है और helpful लगता है तो make sure आप इसे like and share जरूर से कर दें चैनल को subscribe कर दें अगर इस तरीके के वीडियो आपको देखना पसंद है and notification bell को भी जरूर से press कर दे ताकि future में कोई भी नया वीडियो में upload करूँ तो उसका notification आप तक पहुँच जाए तो चलिए फटा फट से वीडियो शुरू कर लेते हैं आउटर पैकेजिंग कुछ इस तरीके की है इसकी तो जो एवर्टीन ब्रैंड है जो हेर रिमोविंग क्रीम वगेरा बनाती है इंटिमेट हाइजीन के प्रोड़क्स बनाती है तो उसी कंपनी का ये प्रोड़क्ट है मैं आपको यहाँ दिखा देती हूँ पैकेजिंग कैसी मैं आपको दिखा देती हूँ तो कुछ इस तरीके का बॉटल है इसका इस तरीके के जो टॉवल्स आते हैं पी साइस के टॉवल्स जो आते हैं को वेट करते हैं तो यह एक्सपैंड हो जाते हैं तो वैसे यह दो टॉवल्स आये हैं इसके अंदर वाइप कह सकते हैं इस तरीके की इसकी बॉटल है इसमें 100 ml का प्रोडक्ट आ जाता है यह पैरबिन फ्री है तो इसमें बहुत सारी चीजें यहां पर लिखी हुई है कि आपको स्कन पे यह रिएट करें आपकी स्कन को सूटना करें तो जरूर से पैच टेस जरूर करें अगर आपने शेविंग की है तो 72 आउर्ज तक आपको इसे यूज नहीं करना है किसी भी तरीके की तो लाइक आपको अंदर चेस्ट बगरा के रिमूव कर सकते हैं तो जब इसे लिभी यूस कर साथ ना जाया तॉ इतना आपको ध्यान रखना है अज को बढ़ इसका पैच्टेस् तरूर से करना यह हां out इस तरीके से नोट दिया गया है कि आपको पैच्ट जरूर करना है और आपको इसको च्हे मिनिट से जादा यूज नहीं करना है यह यह पर दी गई है फेबरी 2021 की इसकी मैनिफेक्ट्रिंग डेट है 2022 जनवरी तक की इसकी एक्सपारी डेट है तो यहां पर यह भी मैंशन किया हुआ है जब भी आप इसे अप्लाई करो तो थोड़ा सा बर्निंग सेंसेशन या टिंगलिंग सा आपको फील होता है तो इमीजेटली आपको इसे रिमॉफ कर देना है अगर आपको किसी भी हेरी हो चुकी है आपको सुट नहीं करता है तो आपको यह यूज नहीं करना है तो बहुत सारे यहां पर इंपॉर्टन नोट्स दिये गए है और जो भी भी आप इसे यूज करते हो उसके बाद में आपको एटलेस्ट कुछ टाइम तक लाइक ट्वनिफोर अवर्स तक तो अव करता है कि नहीं करता है वो भी टेस्ट कर लेते हैं तो सबसे पहले यहां पर मैं अपने हैंड्स पे से ट्राइकर करके देखती हूं तो गोल्ड वगार की जूभी जूल्री वगरा है वो निकाल लें उसके बाद में ही अपलाई करें तो यहां पर मैं निकाल दिया यहां प तो यहां पर देख सकते हैं मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से इसे स्प्रेय किया है तो स्मेल जो है वो जो हेर रिमोविंग क्रीम वगरा की जो होती है एक्जेक्टली वैसी स्मेल आती है यह थोड़ा सा चिपचिपा है जैसे एक ला, चिपचिपा है, जैसे पानी निकाल दूगी and उसके बाद मैं अपने hands को इससे क्लीन करूँगी तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पूरा पानी निकाल दिया है और इसे क्लीन करती हूँ और देखते हैं कि क्या रिजल्ट आता है हेर हटते हैं कि नहीं तो to my surprise इसमें मेरे एक हेर भी निकल के नहीं आए बिल्कुल भी हेर रिमूव नहीं हुए मैंने काफी कोशिश की अच्छी तरीके से वाइप स्क्लीन भी किया जो टाइमिंग दी गई थी exactly उतने टाइम के लिए मैंने इसे रखा भी बट हेर बिल्कुल भी रिमूव नहीं हुए हाथ के अब देख सकते हैं मैं काफी कोशिश कर रही हूँ कि हेर रिमूव हो जाए बट वो बिल्कुल भी नहीं हुए तो मैंने सोचा क्यों ना इसे पैरों पे भी ट्राइ करके देखा जाए कि पैर के हेर रिमूव होते हैं क्या तो यहाँ पर मैं किसी और के पैर काफ दिखा रही हूं देमू तो अच्छी तरीके से मैं इसे पैरों में स्प्रे कर दूँगी बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने स्प्रे किया मैंने जो टाइमिंग दी गई थी लाइक 6 मिनिट बोला गया था तो उतना रखा था एंड लेक्स पे इसे मैं 10 मिनिट तक रखने वाली हूँ तो यहां पर 10 मिनिट हो चुके हैं अब देखते हैं कि हैर रिमूव होते हैं कि नहीं तो अगेन यहां पर मैं यह वाइप ले रही हूं और इसे पानी में डालके एक्सपेंड करेंगे एक्स्ट्रा पानी निकाल देती हूं और देखते हैं यह रिमूव हो रहे हैं क्या तो पैरो के जो हैर है वो जब मैंने हटाने की कोशिश की तो काफी जाला है आप देख सकते हैं रिमूव हुए और इसे मैंने 10 मिनिट तक रखा था तब जाकि हैर र और इसे नहीं हते थे तो पूरी तरीके से क्लीन नहीं हुआ इसे ञे कि में बहुत ही तरीके से ट्ली यह रिमूव नहीं हुए तो इस तरीके का प्रोड़क्त एक्चुली मुझे यह उतना जादा पसंद नहीं आया थोड़ी डिसपोइंट्मेंट हुई विकॉज हैं तो बिलकुल रिमूव नहीं हुए और पैरू के भी आप देख सकते हैं क्या हालत हो गई है आधी जगा के हुए और आधी जगा के इसी तरीके से बच गए तो मैं यहाँ पर काफी जादा कोशिश कर रही हूँ कि हैर निकल जाए बट यह जो वाइप दिया था उसकी तो हालत खराब ही हो गई थी अटाते अटाते बट यह बिलकुल भी नहीं रिमूव हुए तो यह हालत हो गई आप देख सकते हैं पैरो की तो आधी जगा के रिमू पसंद आया होगा और आपके लिए हेलफुल रहेगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर से कर दीजेगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा सी यू इन मैं नेक्स वीडियो तिल दें टेक क्यार और बाबाई